So hi friends, welcome back to E education channel. Friends, जैसा कि आपने स्क्रीन पर देखा, यहाँ पे एक जो LLB कैंडिडेट है उनके लिए वैकेंसी रिलीज किया गया है। बाकी अदर जो स्ट्रीम के कैंडिडेट हैं उनके लिए भी वैकेंसी अवेलेबल है वेरियस ऑर्गेनाइजेशन में। आपको उसके लिए प्लेलिस्ट विजिट करना पड़ेगा E education का, जहाँ की बहुत सारी वैकेंसी, चाहे वो बीए हो या बीटेक हो या बीएससी हो या फिर किसी बीकॉम हो या किसी और लाइक आईटीआई हो या पीजी या फिर पीएचडी, उन सभी के लिए वैकेंसी अभी अवेलेबल है। प्लेलिस्ट विजिट कीजिए और आपको वहाँ पे इंफॉर्मेशन मिल जाएगा, या आप हमें लिख सकते हैं, कमेंट कर सकते हैं। सो, आज हम देखेंगे जो है LLB कैंडिडेट जो हैं, जो जिन्होंने लॉ किया है ग्रेजुएशन से, उनके लिए वैकेंसी हम यहाँ पे डिस्कस करने जा रहे हैं। सो, ये है ONGC के द्वारा रिलीज किया गया notification, oil and natural gas corporation limited. इसमें हम देखेंगे क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है, सैलरी स्ट्रक्चर क्या है, recruitment प्रोसेस क्या है and number of vacancy, each and everything हम इसमें क्विकली कवर करेंगे। और डिस्कस करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है, चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर ले, कर लें और शेयर करें इस लिंक को दोस्तों के साथ भी, ताकि वो भी इसमें अप्लाई कर पाएँ। ओके, इसमें हम देखेंगे अप्लाई कैसे करना है, मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग कैसे आप अप्लाई करेंगे इस प्रोफाइल के लिए। सो, पहले इसमें थोड़ा सा नोटिस देख लेते हैं, इसमें है क्या actually. So this is the notice. Okay, so यहाँ पे जो वैकेंसी रिलीज किया गया है, अगर आप देखें तो okay, so assistant legal adviser, right, जिन्होंने graduation degree in law, right, law से ग्रेजुएट किया है सिक्सटी परसेंट मार्क्स के साथ, and with party like practising जो है advocate with three year experience would be preferred. मतलब uh, जिनके पास तीन साल का एडवोकेट का एक्सपीरियंस है, एज ए एडवोकेट आपने प्रैक्टिस किया है, तो उनको फर्स्ट प्रेफरेंस दिया जाएगा। यहाँ पे प्रेफरेंस की बात हो रही है, इट्स नॉट कंपलसरी, प्रेफरेंस दिया जाएगा। तो टोटल नंबर ऑफ वैकेंसी फोर्टीन है। ओके, सो फ्रेशर्स भी अप्लाई कर पाएंगे। सैलरी स्ट्रक्चर की बात करें तो सिक्सटी थाउजेंड से वन लाख एटी थाउजेंड का पैकेज होगा। सिक्सटी थाउजेंड जो है आपका during the training period you will get, and after the you know training period जो एग्जीक्यूटिव क्लास पे आ जाएंगे देन फिर आपकी सैलरी बढ़ जाएगी। तो अठारह लाख का, डेढ़ लाख का जो है पर मंथ का आपका पैकेज होगा, राइट। सो इसमें आप recruitment प्रोसेस क्या होगा फ्रेंड्स, इसमें तो ये CLAT के बेसिस पे जो अभी CLAT के लिए अप्लाई किए हुए हैं, राइट, और एज जो है वो तीस रखा गया मैक्सिमम, और एस सी एस टी को फाइव फाइव ईयर, ओबीसी को थ्री ईयर एज रिलैक्सेशन यहाँ पे मिल रहा है। और इसमें जो है CLAT 22 का जो है स्कोर जो रहेगा उसके बेसिस पे, जो कि आपका पोस्ट ग्रेजुएट LLM कराएगा, राइट, तो उसके बेसिस पे जो है आपका सिलेक्शन होने वाला है। 2022 के पहले का जो स्कोर कार्ड है उसके बेसिस पे वो वैलिड नहीं होगा। सो, जो 2022 का जो स्कोर कार्ड रहेगा LLM के लिए, जो स्कोर कार्ड रहेगा आपका, उसका 60% वेटेज एंड क्वालिफिकेशन जो है 20 मार्क्स रहेगा आपका, essential qualification, five marks additional qualification, in the PhD, अगर आपने पीएचडी किया तो फाइव मार्क्स उसके और बीस मार्क्स जो है आपके ग्रेजुएट के रहेंगे, राइट। एसेंशियल क्वालिफिकेशन क्या है, ग्रेजुएशन, ठीक है, तो उसके बीस मार्क्स मिलेंगे एंड फाइव मार्क्स पीएचडी के, एंड पंद्रह नंबर आपका इंटरव्यू होगा। तो इस तरह जो है ओवरऑल आपका recruitment प्रोसेस कंप्लीट होगा यहाँ पे। और बात करें तो इसमें जो है आपका थ्री हंड्रेड रुपीज़ एप्लीकेशन फ़ी है, S C S T P W D के लिए कोई भी फ़ी नहीं है और ये नॉन रिफंडेबल फ़ी है। और इसको यहाँ पे देखेंगे आप तो तेरह सितंबर से लेके तीन अक्टूबर तक आप अप्लाई कर पाएंगे, राइट, अगर इसमें एलिजिबल हैं तो। तो आप इसको अप्लाई करना कैसे है वो हम देख लेते हैं। यहाँ पे देखेंगे ये है O N G C India dot com, this is the main website. आपको यहाँ पे करियर पे जाना है, थोड़ा सा ट्रिकी है। यहाँ पे आप जाएंगे और recruitment नोटिस पे, काफ़ी लॉन्ग प्रोसेस बनाया है इन लोगों ने। तो यहाँ रिक्रूट करियर में जाके recruitment नोटिस में जाएंगे एंड then फिर आपको इजीली नहीं मिलेगा। एंड then फिर यहाँ पे आप करेंगे, ये देखिए recruitment नोटिस 2022। सो यहाँ पे अगर आप क्लिक करेंगे तो इट्स टेक्स टाइम। तो यहाँ पे देखिए क्लिक करने के बाद online registration recruitment assistant legal adviser executive level one CLAT 2022। So इस पर आप क्लिक करेंगे तो यहाँ हिंदी इंग्लिश दोनों आ रहा है। Link for the online registration, online यहाँ पे नोटिस जो अभी आपको मैंने दिखाया यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं और उसको आप रीड आउट कर सकते हैं। आप रजिस्ट्रेशन के लिए लिंक फॉर द रजिस्ट्रेशन यहाँ पे क्लिक कीजिएगा तो ये O N G C recruitment portal खुलेगा, क्लिक here to apply. तो यहाँ पे आप क्लिक करेंगे इस पर, देन फिर आपका ये पेज खुलेगा। इसमें क्या है, आपका यहाँ एडवर्टाइजमेंट डिटेल आपको मिल जाएगा, यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। टाइमलाइन यहाँ पे मेंशन है, तीन अक्टूबर लास्ट डेट है। New applicant and existing applicant, तो न्यू अप्लीकेंट पे आपको क्लिक करना है। यहाँ पे आप क्लिक करेंगे तो इस तरह जो है आपका यहाँ पे आ जाएगा न्यू अप्लीकेंट CLAT एप्लीकेशन। जब आप अप्लाई करेंगे तो CLAT का जो यहाँ पे एप्लीकेशन नंबर आपसे मांगेगा, email ID, birthday and then login. तो इस तरह जो है यहाँ पे आपका रजिस्ट्रेशन होगा, first time registration and then later on जो है अपना फुल फॉर्म फिल कीजिएगा, पूरा form, right. So friends good luck, मिलते हैं नए वैकेंसी के साथ। अगर इन्फॉर्मेटिव लगे तो लाइक कर सकते हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, राइट। सो किसी भी तरह का कोई भी Education से, जॉब से, करियर से किसी भी तरह का कुछ गाइडेंस या लाइक रिक्वेस्ट हो तो आप मुझे लिख सकते हैं, मैं डेफिनेटली आपको गाइड करूंगा। मैं अदर सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पे भी हूँ, like Instagram, Telegram, LinkedIn, Twitter, इन सब पे भी ज्वाइन कर सकते हैं, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अवेलेबल है। सो गुड लक, मिलते हैं नए वैकेंसी के साथ। Thank you friends.